हलो एवरिवन चलिए लास्ट क्लास में हमने इल्मिनेशन रियक्शन पढ़ा था प्रोपर्टीज ऑफ अलकाइल हलाइट में आज उसी का अगला टॉपिक है मतलब उसी का पुछ एक प्रोपर्टीज है उसे हम लेकर चलेंगे तो चलिए यहां पर देखते हैं पहले जिसे हम करते हैं करते हैं यहां से ब्रोमीन हटा था और यहां से एक हाइड्रोजन अगर आप डालोगे तो क्या बचेगा और हम elimination के जगा substitution reaction करा दे मतलब इस bromine को हटा के अगर दूसरा group लगा दे इसे यहाँ से अगर मानलो OH- reaction OH- सब यहाँ पर लगेगा OH- क्या है? Nucleophile है एक Nucleophile को हटा के जब दूसरा Nucleophile आएगा This is called Nucleophilic Substitution Reaction यह क्या कल आएगा? Nucleophilic Substitution Reaction तो देखे, कब क्या होता है? यह सबसे important है तो याद रखना है, जब हम Alkyl Halide को Alcoholic Base में डालेंगे यहाँ बेस के presence में रखोगे और देखो को क्वेशन में अगर वहाँ heat का symbol बना रहा है और Alcoholic Base नहीं भी तो कम से कम इतना दिमाग में रखिए अगर Alcoholic Base के presence में Alkyl Halide को treat करते हैं, कौन सा reaction होता है? Elimination reaction और आपका product बनेगा Elimination product Alkene इतना clear हुआ? Alcoholic Base के साथ, फिर से बोलो Alcoholic Base के साथ जब हम Alkyl Halide को react कराते हैं तो मेरा सबस्टिशन, यहाँ पे कौन बना? Elimination product बना Alkene लेकिन वही Alkyl Halide को जब हम Aquos Base के साथ Aquos Base के साथ डालोगे तो यहाँ पे निक्लिफिलिक substitution reaction होगा मतलब यह Aquos Base यहाँ से एक निक्लिफाइल जनरेट किया OH- जो क्या करेगा? यहाँ से Bromine एक निक्लिफाइल को अटा करके OH जोड़ देगा और मेरा एक substitution product alcohol बनेगा तो चलो इसको इदम दिमाग में याद रख लीजी यहाँ भी base है यहाँ भी base है बस condition अलग है Alkyl Halide को जब हम alcoholic base में डालते हैं तो इक elimination यानि Alkene हुआ और जब Alkyl Halide को Aquos Base में डालते हैं तो substitution product alcohol बना इससे इतना question है आपके NCRT में 2-3-3 question है और जितना भी आप conversion बनाओगे वहाँ पर यह चीज़ आएगा तो चले हम लोग conversion भी बनाएगे जो कम से कम दो question आपके NCRT में वो conversion भी आएगा और एक जो आपके NCRT में है कि what happens what is the major product of this one वो हम लोग पाले देखेंगे तो याद क्या रखना है चलो फिर से बोलना एक बार alcoholic base के साथ जब हम alkyl halide का reaction करते हैं तो elimination product अलकीन बना लेकिन वही अगर aqueous base ले ले हम to alkyl halide के साथ reaction पर वो nucleophilic substitution reaction product देता है क्या बनता है alcohol clear है? चलो हम next slide पर आते हैं जहां पर question है गौर्ट से देखेंगे ध्यान दीजिए यहाँ देखे जैसे यहाँ पर क्या है? इथानौल के presence में base है तो इथानौल के presence में है यानि यह क्या हो गया? alcoholic के वच तो alcoholic के वच में हमने कहा था कि यहाँ से elimination product बनेगा तो सबसे पहले इसको बनाओ यहाँ पर है आपका CS3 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 और यहाँ पर भी है CS3 तो इसको हम ऐसे लिए देते हैं CS2H और यहाँ पर हम DR लगा देते हैं हमने कहा अभी अभी यहाँ पर क्या कहा था? alcoholic base के साथ elimination होगा यह आपका NCRT का question है NCRT में आपको पुछाए कि major product क्या होगा elimination होगा हम इसे color बदल लेते हैं यहाँ देखिएगा elimination रखना है तो यहाँ से BR निकाल तो और यहाँ से H जैसे ही यह निकालेंगे अब गौर से देखना यहाँ पर जो आपका product बनेगा इसे मैं उपर हम बना दो यह क्या हो जाएगा CH3C यहाँ double one CH2 और यहाँ बन जाएगा आपका CH3 ऐसा रहेगा यह क्या बन गगा? alkyne कैसे बना? substitution product हुआ substitution product कैसे हुआ? जब हम alcoholic base में alcoholic base में जब हम alkyl chloride को रियक कराते हैं तो मेरा substitution product substitution करते हैं यहाँ मेरा elimination product क्या बना? alkyne इतना दिमाग में राना चाहिए अब आई ले यहाँ देखो यह base है और यहाँ पानी लिया गया पानी मतलब यह क्या हो गया? aqos वाला condition हमने aqos में क्या कहा था इस bromine को हटा के जो भी halogen है उसको हटा के क्या आ जाएगा? OH इसके जगए एक niqulify लाएगा OH- चल इसका product बना देते हैं तो CH3 CH यहाँ bromine के जगए कौन लग गया? OH और यहाँ पे है मेरा CH2 CH3 कहने का मतलब यहाँ पे मेरा substitution product क्या त्यार हो गया? alcohol तो यह दो question था दो question से बहुत बड़ा concept clear होता है कि जब हम base को aqos condition में base को जब हम aqos condition में डालते हैं तो मेरा alcohol बनता है और जब base को हम alcoholic condition में डालते हैं तो alkeen बनता है यह clear है सबको? इसमें कहें किसी को कोई confusion नहीं होना चाहिए किसी को भी कोई confusion नहीं होना चाहिए चलिए next slide के रते हैं अब है मेरा reaction with metal मेरा है reaction with metal कहता है alkyl halide को alkyl halide को कोई भी active metal metal ऐसा नहीं कि आप deep block वाला metal है कोई active metal लो जैसे group 1 और 2 जैसे group 2 metal है यहां मेरा magnesium तो alkyl halide को जो magnesium के साथ आप treat करेंगे in presence of dry in presence of dry तो आपका बनता है grignard resident क्या बनता है grignard resident है क्या तो एक तरह का organometallic compound है पर से देखना है यहाप पर हमने क्या कहा हमने आपको कहा कि alkyl halide लिया था उसको magnesium के साथ जब dry थर में रखें तो यहाँ पर rx था उसके बीच में कौन लगया rmgx गौर्स देखो this is an example यह जो rmgx है एक grignard scientist का नाम है उन्होंने इसको discover किया था उन्हीं के नाम पर रखा गया grignard resident यह तरह का organometallic compound है organometallic compound कहते है किसको यहाँ देखना r है तो r यह कोई भी carbon वालग रूप होगा और यहाँ magnesium है और यहाँ पर x है काहने का मतल जब carbon किसी metal से यहाँ देखना carbon जब किसी metal से directly जुरा हो नहीं हिंदी में मैंने लिखते है जिस compound में carbon atom metal से directly जुरा हो उसे हम क्या करते है organometallic compound तो फिर सुनेगा what is organometallic compound जब carbon atom metal से directly जुरा हो that is called organometallic compound चले एक्जांपल देख लिए जिससे यहाँ पर r x लगा हुआ है मतलब alkyl halide है alkyl halide को जब हम magnesium किसी भी active metal के साथ dry ether में हम डाले मेरा क्या बन गया grignard agent क्या बना grignard agent ठीक है अब इस grignard agent के भी सहमें परहेंगे कि grignard agent का कौन सा active part होता है और क्यूं होता है तो फिर से इसको revision कर लिजी या देखे alkyl halide को active metal के साथ dry ether में डाले क्या बना grignard agent this is an example of organometallic compound किसको करते है ठीक है यहां पर उसी को मैंने दिखाए कि grignard agent कैसे बना है प्रियर है चलिए नेक्स स्लाइड पर आते है यहां देखेंगे यहां देखें जैसे यह मेरा RMGX यह मेरा grignard agent इससे समझेंगे डंग से समझेंगे यह जो मेरा grignard agent है इस grignard agent को आप देखेंगे तो यह मेरा carbon है और यह मेरा metal है तो आप कोस क्या होगा कि carbon की electro negativity इस metal से ज़्यादा होगी यहां पर यह है covalent bond लेकिन highly polar है क्यों polar है polar covalent bond पर यह polarity यहां पर ज़्यादा होगी इसलिए ज़्यादा होगी यह middle है इसमें tendency होगा electron देने का और इसमें tendency होगा electron लेने का लेकिन यह है covalent bond तो जब यह लेगा तो यहां पर कैसा charge होगा minus और यह दे रहाता तो कैसा होगा plus और इसके भी जो यहां जो bond होगा यह और इसका होगा यह ionic bond होगा जैसे NaCl में bond रहता है Na plus Cl minus इसमें लोग करते हैं तो यह कहुंसा bond होता है यह उसी तरस ही हां पर ionic bond होगा clear है तो यह bond पहले समझ लीजिए तो bond में क्या हुआ यह वाला covalent bond था और covalent bond होने के कारण यहां पर electrone negativity की बहुत ज़्यादा difference है क्योंकि यह metal है और यह non-metal है तो non-metal होने के कारण यह electron को खीचे है चुकि इसकी electron negativity ज़्यादा है तो जैसे ही खीचेगा तो आप पूस यहां पर कैसा charge जाएगा minus यहां कैसा charge होगा plus और यह वाला bond देखिए जो निजियाटी लिखा है और mention किया तो कहां क्या पूछेगा बटा कहना बराम उसके लिए यह जो bond होगा यह मेरा कैसा होगा ionic bond तो कहता है ग्रिगनार डिजिन्टार highly reactive यह बहुत reactive होता है and reacts with any source of proton कोई भी source जो होगा proton का जैसे acid है पानी है alcohol है हमाइन से उससे वो रिएक करके क्या बना देता है hydrocarbon क्या बना देता है hydrocarbon पिर से देखिये हमने क्या कहा यह ग्रिगनार डिजिन्ट बहुत ही reactive एक reactive गहो कोई भी source है और इतना ज़्यादा reactive होता है कि यह किसी भी कोई भी proton source proton source करना हो मतलब H-plus देने वाला तो H-plus देने वाला क्या होता है acidic यहनि कहीं भी अगर acidic hydrogen आपको acidic hydrogen donor कोई भी species मिला तो वो क्या करेगा उससे रिएक करके क्या बना लेता है hydrocarbon जैसे acidic hydrogen देने वाला H-plus पानी से मिल सकता है alcohol से मिल सकता है आपको जैसे terminal alkyne से मिल सकता है तो कहता है यहां से जैसे पानी में तुम डालो गते H-plus पानी से मिला यहां यह combine कर लेगा इस के साथ इस R के साथ क्या बन गया मेरा alkene और यह acid-based reaction होगा कुछ लोग कहते हैं कि सर यहाँ nucleophilic substitution क्यों नहीं हुआ इसलिए नहीं होगा कि यह nucleophile की तरह जब तक सोचता सोचता यह acid की तरह behave करने लगा और यह base की तरह behave करने लगा और आपको पता मुनाची के acid-based reaction fast होता है इसलिए nucleophile की तरह behave जब तक करता उससे पहले यह आकर proton के साथ वो react करके और वो क्या बना लेता है आपका alkyne clear है चली next slide की और बढ़ते हैं हम दो अब आते हैं reaction of alkyl halide with metals with metals तो याद रखिएगा alkyl halide को metal से treat करते हैं तो यह जो reaction है urge urge reaction आपके syllabus में पढ़ना है लेकिन syllabus में urge तो पढ़ना है fitting पढ़ना है urge fitting पढ़ना है और उससे मिलता जूलता दो reaction और है तो आपको यह पाँचो reaction एक साथ अगर याद कर लिजेगा तो पढ़ा फाइदा होगा तो चले यह एक बार साथ reaction को देख लीजे देखें हैं यह मेरा alkyl halide है ठीक है दो alkyl halide लिया एक इधर से एक इधर से दो sodium है sodium एज यहाँ पर आपका काम करता है reaction की तरह dry इधन में जैसे ही डालोगे यह sodium क्या करेगा यह दोनों तरफ से halogen को निकाल लिया और कैसे निकल लिया वो nax के form में इतना जाल गे दो यह यहाँ लिया तो यह कितने कारवन का बनेगा? चार कारवन का जहां पर question आएगा, उस question को हम रोड discuss करेंगे, उसी के अनुशा है, नेक्स आईए, अब कहता है fitting लिए, this is, नाम सुनों यहाँ, उर्ज में क्या लिए, sodium, fitting में क्या करेंगे, अभी भी sodium ही है, लेकिन गौर से देखो, एक मेरा aryl halide है, और एक मेरा, दोनों तरब से aryl halide है, fitting है यह, this is fitting, दोनों तरब से कोना है, aryl halide, तो क्या होगा यहाँ पे, biphenyl, मतलब दोनों तरब से क्या होगा, दो benzene आके इस तरह स जुड़ गया, तो दो benzene, यहाँ पे मेरा यह बाइफिनाईल कोड़क्ट बन गया, कहने का मतलब संजो, यहाँ पे अलकेन बना था और यहाँ पे बना बाइफिनाईल, क्या होगा था, फिर से सुनो, ओर्ज रियक्शन में दोनों अलकाईल halide था, fitting reaction में दोनों अराइल halide है, किसके साथ, यहाँ भी sodium, यहाँ भी sodium, ओर्ज रियक्शन में अलकेन बना, और fitting reaction में में मेरा बाइफिनाईल बना, clear है, चलिए, next slide पे जाते हैं, यहाँ देखिएगा, यहाँ देखिएगा, अब कहता है, ओर्ज फिटिंग रियक्शन, ओर्ज फिटिंग रियक्शन, दोनों को combine कर दिया, मतलब ओर्ज में क्या था, sodium और अलकाईल halide, fitting में क्या था, sodium और अराइल halide, यहाँ क्या करना है, sodium तो दोनों में को बनता है, sodium तो रहेगा अब यहाँ पे एक alkyl halide और एक arryl halide मतलब यहाँ पे क्या बनेगा इस तरह से बेंजीन में कोई भी मेरा alkyl group लगा रहेगा यहाँ अलकाइल बेंजीन मेरा final product होगा किस में? oz fitting में फिर से बोलो oz में क्या था? sodium और alkyl halide फितिंग में क्या था? sodium और arryl halide और oz fitting में क्या हुआ? एक alkyl halide और एक arryl halide जब sodium के साथ रियक करता है तो मेरा बनता है क्या? alkyl benzin, क्या बना मेरा alkyl benzin यह मेरा बना alkyl benzin क्लिर रहे यह चित चलिए, अब आईए frankland, एक लेते हैं frankland और एक है मेरा almond, चलिए इसको हम लोग दो बारी vision करेंगे, frankland में क्या है दोनों तरफ से alkyl halide और sodium के जगह को न आ गया zinc, मतलब यह किसके जैसा मिलता हुआ है, पूर्ज reaction के जैसा ही मिलता जुलता है, बस करना क्या है, आपको frankland में क्या लेना था, sodium के जगह zinc और दोनों alkyl halide होगा तो यह मेरा reaction कौन होगा, frankland सारा मेकन जैसा पूर्ज में होता है वसा ही यह follow करता है तो यह कौन है मेरा, frankland reaction next time, almond reaction almond reaction की बात करोगे, तो almond reaction में देखो होता क्या है almond reaction में, अब दोनों तरफ से aryl halide है यह भी मेरा aryl है, यह भी मेरा aryl है, मतलब यह fitting reaction की तरह है, लेकिन वहाँ sodium के जग़ कौन आ गया, copper तो यह हमारे फिर से बन गया biphenyl, biphenyl product यह fitting reaction के जैसा है तो चलो फिर से एक बार याद करो फिर से एक बार याद करो हमने क्या का का चलो देखेंगे सब लो चली, यहाँ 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 देखिएगा, हमने क्या सिखाया आपको अभी, कि जब उर्ज reaction था तो alkyl halide, alkyl halide with sodium, ठीक है fitting reaction था तो aryl halide, aryl halide with sodium clear है लेकिन जब हम उर्ज fitting की बात करेंगे तो उर्ज में था चलो यहाँ देखो उर्ज में था alkyl halide with sodium fitting में था aryl halide with sodium तो उर्ज fitting में क्या हो गया एक alkyl halide और एक aryl halide with sodium सायद याद हो गया चलो, अब बोलो उर्ज reaction, उर्ज reaction में कहता alkyl halide, दोनों तरफ से और sodium, यहाँ पर क्या है alkyl halide तो है लेकिन sodium के जगे को न आ गया zinc तो याद रखिया, frankland में को न आ जाता है, उर्ज में जो sodium था बस उसके जगे क्या करना है zinc ले आना है, दोनों तरफ से alkyl halide और zinc चलो, fitting reaction में क्या था aryl halide और आपका sodium, उस sodium के जगे, अब क्या करना है, copper ले आना है this is known as alman reaction तो यह पाँचो reaction, एक बार revision कीजी, बड़े अच्छे से clear होगा, परे अच्छे से clear होगा और हम लोग जैसे से आगे भरेंगे, वैसे इसका questions देखेंगे, इसके questions में हम लोग बहुत कुछ practice करेंगे, तो चलिए छोटा सा topic था, हम लोग इसको यहीं पर खतम करते हैं, और इसमें जो अभी हमारे पास जो reaction बचा हुआ, hello audience का तो next class में हम लोग वो करेंगे चलिए, most probability है कि just you class हम आपको update करेंगे ओके, चलिए